नमस्कार भगवद गीता रोजी रोज आ कारेक्रम शरीणी मा अर्जून विशादियोग भगवद गीता ना पहला अध्याई ना चुमालिस्मा श्लोक मों आजे आपने सार्थ पाठ करेशू आज श्लोक ना शद्दो छे उच्छन्न कुल धर्माना मनुष्याना जनार्दन नरकेडन यंतन वासो भवतित्यनु शुश्रूमा आश्लोक ना अर्थ छे एजनार्दन मैं साम्ब्लिव छे के मनुष्यानों पूल धर्म नाश पामें छे त्योंने अनंत कालने माटे नरक मा रहू पड़े छे आश्लोक न विगत्वार अर्थ अन परिप्रेक्ष समझिये तो अर्जुन श्री कृष्णाने आगल कहे छे के मैं मारा वडीलो न गुरुओ पासे ती साम्ब्लिव छे कि जे कोई कूल घाती बने शे तेने तेना पित्रुओ अने तेमनी भावी पेडी ओए विवित प्रकारना नरकों मा रहवानी सजा भोगव वी पड़े शे अर्जुनागल कहे छे आ प्रुथ्वी पर कूल घाती व्यक्तिनू कोई बुल्य न थी तेना आ अतार्किक कृत्यन कारणे ते अहीं प्रुथ्वी उपर अन परलोख मा पोतानू जीवन व्यर्थ करे शे भगवाने मनुष्यने आ प्रुथ्वी पर रहिने तेना कारियों पसंद करवानी स्वतंत्रता आपी छे होए तेने तेनू कारिय सारा आचरण थी के दुराचार थी करवू, साचू कर्म करवू के खोटू, ते तेना अंतरात्मा अने विचारों पर आधारित छे अहीं, अर्जुन आ युद्धने टालवाना प्रयास करी रह अछे, जे थी तेने पोताना लोकोंने मृत्यू समीप पहुंचाडवा न पड़े आशलोक नू, आपना रोजिन दा मानों जीवन मां महत्को पन समझीए तो, जयारे मनुष्य जानतो होई, कि तेनू एक वात्र पगलू भरवा थी, तेना परिवार अने स्वजनोंने अपार नुकसान अने मुष्केलियो वेटवी पडशे, एटलू ज नहीं, तेनी आवना परिणाम भगवू पडशे, तो एवी जिस्थिती मान तेने ते पगलू न भरवू जोईए, आने ते आथीज तेने पाचा फरी जोईए, ए बावत में कोई कायर्ता नहीं, पन ते समझदारी पुर्वक्त नो निननाई हशे, तो एपन महत्त बनूँशे, कि जयारे लोको ना कल्यानने माटे कोई पगलू भरवामा आवे, त्यारे फक्त पोता ना अने पोता ना प्रिय जनो नो ज विचार करीने नहीं, परन्तु समग्र समुदायनो विचार करीने ते पगलू भरू जोईए, श्रीमत भगभग गिता ना अर्जून विशाद योग अत्याईनो चुँ मलिश्मों स्लोक नू आपने सार्थ पाठ करो, तेनू लेकन पलपाबेन पुरोही ते वडोदराती करो, आन तेनी प्रस्तूती आपना मित्र नरेशका पड़ी आये, सुरत्ति करे, भगवद गीता रोजे रोजना आकारेक्रम मा आवतिकाले परिथि मलिशू, ज्य